नमस्कार, मैं हूं rajendra Dhamija. आप देख रहे हैं मेरा चैनल sobhagya deep। Jyotish aur Upay इस श्रृंखला की आज प्रस्तुत है तिरतालीसवीं कड़ी। यह जन्मपत्री है एक महिला की। जन्मतिथि है अठारह चार उन्नीस सौ इक्यासी, जन्म समय है सवेरे सात बजकर पंद्रह मिनट और जन्म स्थान है फरीदाबाद। एक नंबर लगन है मेष लगन। सूर्य, मंगल और शुक्र हैं लगन में। दूसरे तीसरे स्थान में कोई ग्रह नहीं है। चौथे स्थान में राहु है, पांचवें में कोई ग्रह नहीं, छठे में गुरु, शनि और चंद्रमा, और सातवें स्थान में, आठवें में, नौवें में कोई ग्रह नहीं, दसवें में केतु है और ग्यारहवें में कोई ग्रह नहीं, बारहवें में बुध है अपनी नीच राशि में। चलिए देखते हैं आगे। जो लगन है उनतीस डिग्री, ग्रह स्पष्ट देख लेते हैं। सूर्य चार डिग्री, चंद्रमा इक्कीस, मंगल जीरो सत्तावन, बुध चौबीस, गुरु नौ, शुक्र सात, शनि छः, राहु ग्यारह। और महादशा चल रही है गुरु ग्रह की सत्ताईस पाँच दो हज़ार आठ से सत्ताईस पाँच दो हज़ार चौबीस तक। गुरु में मंगल की दशा है एक एक बाईस तक, उसके बाद में गुरु में राहु सत्ताईस पाँच चौबीस तक, उसके बाद में दशा चलेगी शनि में शनि के। तो आ, आगे बढ़ते हैं, जो देखते हैं कि इस जन्मपत्री में क्या कमजोर कड़ी है, कहाँ पर परेशानी है। सबसे पहले हमारी नज़र जाती है जन्मपत्री में सूर्य, मंगल और शुक्र लगन में है और महिला की जन्मपत्री है। सूर्य जहाँ जब भी लगन में होता है तो ऐसा आदमी बहुत स्वाभिमानी होता है, अपने हिसाब से काम करने वाला होता है, एनर्जी होती है, कहीं भी झुकना नहीं चाहता, एडजस्ट नहीं करना चाहता। मंगल भी साथ है, वह इसके गुणों को बढ़ा रहा है क्योंकि वह लग्नेश भी है। परंतु मंगल है यहाँ पर जीरो सत्तावन एक डिग्री, मंगल में बल नहीं है, लग्नेश में बल नहीं है। लग्नेश में बल नहीं होगा तो स्वास्थ्य में कमजोरी आएगी, दृढ़ता में कमी होगी, संकल्प शक्ति में कमी आएगी। और आगे देखते हैं तो एक योग हमारे पास में गुरु, शनि और चंद्रमा है। यहाँ पर छठे स्थान में, छठा स्थान ऋण रोग शत्रु का होता है, यहाँ पर शनि और चंद्रमा इकट्ठे हो गए हैं। यह आ, जानते हैं हम, किसी भी महिला के लिए बहुत ही खराब योग है। और इसके ऊपर केतु की भी दृष्टि है, चंद्रमा पर राहु की दृष्टि नहीं है, केतु की दृष्टि है, ये और ज़्यादा परेशानी को बढ़ाने वाला योग है। फिर केतु है दसवें स्थान में। केतु दसवें स्थान में का मतलब है दसवां स्थान होता है व्यवसाय का, काम का। काम में अस्थिरता, स्टेबिलिटी नहीं, ना मन लगेगा ना परिणाम मिलेगा। और उधर से बुध है नीच राशि में बारहवें स्थान में। तो जो यह योग हुआ हमारे साथ में पास में, जो कमजोर कड़ी है सबसे ज़्यादा जन्मपत्री में सबसे ज़्यादा कमज़ोर कड़ी जो है वह है शनि चंद्रमा की युति और उस पर केतु की दृष्टि, यानी कि स्वास्थ्य खराब, मानसिक शांति, निराशा, अस्थिरता, जो भूख न लगना, प्यास न लगना, शरीर में जो रक्त की कमी, रक्त विकार, गायनी की परेशानी, जो जो भी परेशानी हो सकती है वो सारी परेशानी, हमेशा सर दर्द, पेट दर्द, कमर दर्द, और इसके अलावा गुरु, शनि और चंद्रमा, और चंद्रमा है चौथे स्थान का स्वामी और छठे स्थान में, यानी कि यह सारी परेशानियां इनको इनकी माता जी से उपहार स्वरूप मिली हैं। तो जो माता जी की देन है ये सारी परेशानियां, जो सर दर्द, पेट दर्द, कमर दर्द, नींद नहीं आना, रक्त विकार, पेट में सिस्ट होना और इसी तरीके की गायनी की परेशानी, जो जो भी संभव हो सकती है, सारे की सारी परेशानियां महिलाओं के लिए। ये चौथे स्थान का स्वामी चंद्रमा है और छठे स्थान में है तो माता से आई है। इसके अलावा जो केतु है दसवें स्थान में, ये अस्थिरता ये देता है। तो जो कमजोर कड़ी के दो ही भाग हैं, पहला स्वास्थ्य, चंद्रमा भी साथ में पीड़ित हो गया तो भाग्य साथ में जुड़ गया, भाग्य, माता, स्वास्थ्य, और दूसरा कर्म में अस्थिरता, काम में अस्थिरता, और फिर क्योंकि लग्नेश एक डिग्री का है, एक डिग्री से भी कम है, इसलिए प्रयासों में पूरी ताकत नहीं। तो ये सारी परेशानियां, इसका हमको उपाय करना है। सीधा सा उपाय है, शनि चंद्र विषयोग निवारण लाकेट धारण करें, इसके अलावा कहीं छुटकारा नहीं होगा। जितनी मर्जी दवाई खा लें, जो मर्जी ताकत लगा लें, योगा कर लें, कुछ भी कर लें, जितना संभव है आपसे कर लें, लेकिन जो इससे छुटकारा नहीं होगा, क्योंकि यह तंत्र बाधा का योग है, परेशानी होती है, ना भूख लगेगी, ना प्यास लगेगी, ना ही स्वास्थ्य ठीक होगा, हड्डियों में तकलीफ होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी धीरे धीरे। जो भी परेशानी आपकी माता जी को है सारी की सारी आपको मिलेंगी, कोई भी बचाने वाला नहीं है। जितने डॉक्टरों से मर्जी दवाई ले लें, कभी लाभ नहीं मिलेगा, निश्चित समझ लें ये। और आ, क्योंकि केतु की भी दृष्टि है चंद्रमा पर, तो इसमें पेट दर्द होगा कभी भी, और डॉक्टर के पास में जाएंगी, जब तक पहुंचेंगे तब तक पता भी नहीं लगेगा कि बीमारी थी क्या, यानी कि डायग्नोसिस पूरा नहीं हो सकता। लेकिन तंत्र बाधा के कारण परेशानी है, और वायु विकार, पेट में गैस के गोले होना, ऐसे बराबर परेशानी लगी रहेगी। तो एक उपाय तो सीधा सीधा केतु के लिए है, ओम गंग गणपतिये नमः, यह मंत्र पाठ करें, गणेश जी की पूजा करें, ताकि कर्म में, काम में स्थायित्व आए। जो भी काम करती हैं आप, जो जॉब करती हैं कहीं ना कहीं, जो भी आप काम करती हैं उसमें आपको स्थायित्व मिले, परमानेंट तरीके से काम कर सकें, बार बार परिवर्तन की इच्छा नहीं हो। और दूसरा, जो उपाय जो कि आपको पहले नंबर पर लेना है, शनि विषयोग निवारण लाकेट धारण करें और निश्चित तौर पर इससे आपको लाभ मिलेगा। इसके अलावा कोई भी आपके लिए लाभ की स्थिति नहीं है। बाकी आपको जो प्रयोग करने हैं तो डॉक्टरों से दवाई लें, हर रोज़ दवाई खाएं और एक डॉक्टर की दवाई एक दिन दो दिन ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन असर करेगी, चौथे दिन असर नहीं करेगी। तीन दिन भी असर नॉर्मल में नहीं करती है। तो आपको कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। सीधा सीधा उपाय कर लें, निश्चित लाभ मिलेगा। गणेश जी की पूजा और शनि विषयोग निवारण लाकेट। इसके अलावा आपको ज़्यादा खराबी नहीं है। और यह परेशानी क्योंकि यह बारहवें स्थान पर दृष्टि भी दे रहा है योग, शनि की दृष्टि है बुध पर, आपको नींद नहीं आएगी रात में, नींद में भी कमी करेगी होगी। तो जो सवेरे के टाइम में जाकर नींद आएगी और वो भी ज़्यादा नींद नहीं आएगी। इसलिए आप जो है यह उपाय ज़रूर कर लें ताकि आपको जीवन में कुछ ना कुछ लाभ मिल सके। बस इस जन्मपत्री में इतना ही, बहुत कम ज़रूरत है, लेकिन ज़रूरत है तो निश्चित ज़रूरत है, इसके बगैर कोई लाभ नहीं मिलेगा, निश्चित है। बहुत बहुत धन्यवाद।